Welcome to secret home remedies पे beauty secrets banana face mask. Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसा फेस मास्क जिसके इस्तेमाल से आपकी स्किन जो है वो गोरी हो जाएगी, रंगत निखरेगी। इस मास्क का इस्तेमाल आपकी स्किन को लाइटन एंड ब्राइटन करेगा, जिल्द को चमकदार बनाएगा, ग्लोइंग करेगा, आपकी स्किन को सॉफ्ट और मॉइस्चराइज़ करेगा, आपकी स्किन को टाइट भी करेगा। ये फेस मास्क 100% नेचुरल है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इस फेस मास्क को लड़के लड़कियां हर उम्र के अफराद इस्तेमाल कर सकते हैं। होम रेमेडीज़ 100% वर्क करती हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे करती हैं और इनका असर जो है वो देर तक रहता है और इसके साथ साथ इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पर शेयर करना चाह रही हूँ और वो ये कि जब भी आप कोई रेमेडी बनाएं तो उस रेमेडी को बनाने के लिए आपको जितनी भी किसी चीज़ की मिकदार बताई जाए कि इसमें इतनी मिकदार इसकी ऐड करें तो उतनी ही क्वांटिटी आप उसमें ऐड करें। तो चलें अपनी आज की रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमें सबसे पहले चाहिए बनाना। बनाना हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होता है। ये हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है, हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाता है, इसके साथ साथ ये हमारी स्किन को टाइट भी करता है। इसको हम कट कर लेंगे। हाफ़ बनाना हमें यहाँ पर चाहिए, बाकी हाफ़ बनाना जो है वो मेरी तरह आप खा लीजिएगा, इसको वेस्ट मत कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हमें चाहिए एक क्लीन बाउल। केले को हम छील लेंगे और इसको बाउल में ऐड कर देंगे। अब हम इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। एक फोक की मदद से मैं इसको मैश कर रही हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं। आप भी इसको अच्छे से इस तरह से प्रेस करें, हल्का हल्का दबाते जाएं, ये बड़े आराम से मैश हो जाएगा। जब भी आप कोई रेमेडी बनाएं तो उसमें उसको उसकी मिकदार उतनी ही बनाएं जितनी कि आपको ज़रूरत हो। बहुत ज़्यादा बनाकर उसको ज़ाया मत करें। तो होम रेमेडीज़ जो होती हैं वो वैसे भी उन्हीं चीज़ों से ज़्यादातर बनती हैं जो कि हमारे किचन में इस्तेमाल होने वाली चीज़ें होती हैं, जिनको हम खाते पीते हैं। तो इसलिए चीज़ों को ज़ाया करना वैसे भी अच्छी बात नहीं होती, तो इसलिए जितनी आपको रिक्वायर्ड हो उतनी ही आप पेस्ट बनाएँ। यहाँ पर एक बात मैं और भी कहना चाह रही हूँ और वो ये कि इस पेस्ट को जब आपको अप्लाई करना हो तभी आप इसको बनाएं। अगर आप इसको थोड़ी देर पहले या ज़्यादा टाइम के लिए बना के पहले रख लेंगे तो ये काला हो जाएगा, क्योंकि इसमें हमने बनाना ऐड किया है। तो इसलिए आप इसको जब भी बनाएं फ्रेश बनाकर यूज़ करें। अब हम इसमें सेकंड चीज़ जो ऐड करेंगे वो है lemon जूस। मैं few drops of lemon juice इसमें ऐड कर रही हूँ, तीन से चार कतरे इसमें हम ऐड कर देंगे। हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट है मीठा सोडा, सोडियम बाइकार्बोनेट। इसमें हम ऐड करेंगे मीठा सोडा तकरीबन चुटकी के बराबर इसमें हम ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैं फिर बात करूँगी क्वांटिटी की। मीठा सोडा आप एक मखसूस मिकदार में ही इसमें ऐड करेंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मिक्स it well, ताकि एक स्मूथ सा पेस्ट हमारा बन जाए और जो भी इसमें हमने इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं वो अच्छे से इसके अंदर मिक्सअप हो जाए। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसको अप्लाई किस तरह से करना है। आप अपने फिंगर की मदद से इस पेस्ट को अपने चेहरे पर, अपने हाथों पर या जहाँ जहाँ आप इसको अप्लाई करना चाह रहे हैं इसको अप्लाई करें। पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दें ताकि रेमेडी अपना वर्क कर सके और पंद्रह मिनट के बाद आप नॉर्मल टैप वाटर के साथ अच्छे से चेहरा जो है वो वॉश कर लें। वॉश करने के बाद चेहरे को, हाथों को अच्छे से खुश्क करें। खुश्क करने के बाद आप किसी भी अच्छे से तेल के साथ, नारियल के तेल के साथ, बादाम के तेल के साथ या जो भी आपके पास अवेलेबल हो आसानी से, उसके साथ आप अपने हाथों को, फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लें। बेहतरीन रिज़ल्ट के लिए आप इस रेमेडी को हफ़्ते में दो बार इस्तेमाल करें।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ लाइक माई वीडियो, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। इस वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करें। बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, इसको ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching.